बात वाले सम्वधाता ने कि उनका क्या कुछ क्याना सुल लेता है के लिए उससे खास पाचित करने के लिए मेरा आता के वेंटर डायरेक्टर राकेश का को जीन है आज हम उसे जानेंगे कि कुरोना से एक वर्ज से अधित लोग जूज रहे हैं उसके बाद लोग ने धीरे धीरे चलना शुरूर किया था कि अब एक डेल्टा प्लेस करके चर्चाएं बहुत जादा तेज होती है जिसे लोगों में एक डर सा माहल पैदा हो चुका है तो इसमें जो डेल्टा प्लस है यह पाया गया है कि इसकी इंफेक्टिविटी बहुत जादा है अगर कोई आप प्रिकॉशन्स नहीं ले रहे हैं और कोई डेल्टा प्लस से इंफेक्टेड मरीज आपके बगल से भी गुजर जाएगा तो आप इंफेक्ट हो सकते हो फॉरण means transmission पुराने कोविट से इसका transmission बहुत जादा है सेकेंड चीज़ यह है कि यह जो वाइरस है यह सीधे लंग को अपक्ट कर रहा है इसकी लंग के प्रती अफिनिटी जो है और बैक्टी वाइरस तो पुराने पे उनसे जादा है और इसमें severity जाना है तो यह जादा infective हमारे लिए वाइरस इम्मूनिटी जो है यह हो चुका है इसमें हमें precautions लेना बहुत आवश्यक है अब दूसरी बात आती है कि अगर जो हम immunize कर रहे हैं तो क्या delta plus वाइरस के against immunity काम करेगी अभी हमारे पास साक्ष नहीं है बढ़ हमारे पास कोई method भी नहीं है तो हमें अपने को vaccinate करना है second चीज जो आपने अभी सुना होगा एक monoclonal antibody market में रॉस्ट रहाई उसमें भी clinical evidence हमें नहीं मिल ला है यह antibodies delta plus के प्रती effective होगी या नहीं होगी तीसरी चीज इसके प्रती कोई ऐसी दवाएं हमारे पास नहीं है तो दो ही चीज है एक immunization जिससे हमारे अंतर 30 minutes या है और उससे भी ज़्यादा important है COVID related behavior को follow करना mask लगाना, तूरी बनाये रखना और जब तक हम इसके युद्व में COVID का गेंस नहीं जीते हैं मेरी जन सदारण से ये प्रार्थना होगी कि वो COVID behavior को follow करें यह नहीं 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 बताया कि बचाओ भी हर समस्या का समधान है तो आप करोना काम में घर से बाहर न जाएं और यहाँ पर वक्त हो गया एक छोड़ सब्रेक काद जोल हाजर होता है